Class twelfth physics, alternate current, प्रत्यावर्ती धारा और उस परिपथ में या सर्किट में शक्ति, power in AC circuit. तो किसी विद्युत परिपथ में जो ऊर्जा व्यय की दर होती है या ऊर्जा व्यय होने की दर होती है उसे हम शक्ति कहते हैं। और जब हम डीसी सर्किट लेते हैं तो इसका मान विभवांतर और धारा के गुणनफल के बराबर होता है, मतलब वी और आई के गुणा के बराबर होता है। परंतु जब हम एसी सर्किट की बात करते हैं तो फिर एसी सर्किट में क्या होता है कि हाँ, वोल्टता और धारा के मान तो समय के साथ लगातार बदलते हैं, तो फिर हम यहाँ शक्ति के मायने तात्क्षणिक शक्ति या क्षण विशेष पर शक्ति से लगाते हैं। तो फिर एसी सर्किट में या प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में जो शक्ति होगी वो उस क्षण परिपथ में प्रत्यावर्ती विभवांतर और प्रत्यावर्ती धारा के गुणा के बराबर होगी। मतलब जो अल्टरनेट वोल्टेज उस समय हो रहा होगा और जो alternate current उस समय उस क्षण पर होगा उसके गुणा के बराबर होगा आ, power alternate current में। मतलब प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में जो power या शक्ति होगी वो उस क्षण विशेष पर प्रत्यावर्ती विभवांतर मतलब वोल्टेज और प्रत्यावर्ती धारा करंट के गुणा के बराबर होगी। तो जैसे मान लीजिए अगर आप किसी एसी परिपथ में प्रत्यावर्ती विभवांतर या प्रत्यावर्ती वोल्टेज को एक समीकरण से दर्शाते हैं, V is equal to V naught sine omega t से आप बताते हैं, और उसी क्षण पे जो प्रत्यावर्ती धारा है उसके संगत alternate current है उसे आप दर्शाते हैं I is equal to I naught sine omega t minus phi से, तो ये ये alternate current में आपका सर्किट में ये वोल्टेज हो गया और ये धारा हो गई। तो ये धारा यहाँ पर जो है फाई, मतलब ये वोल्टेज और धारा के बीच में यहाँ फाई का कलांतर हमने बता दिया है। तो ये प्रत्यावर्ती विभवांतर है V is equal to V naught sine omega t और इसके संगत प्रत्यावर्ती धारा हमने ले ली है I is equal to I naught sine omega t minus phi. अब हमें निकालना है शक्ति। तो अभी हमने बात की थी कि शक्ति का मतलब ये होता है कि उस क्षण परिपथ में शक्ति कितनी है, तो ये उस क्षण का जो है प्रत्यावर्ती विभवांतर है और ये उस क्षण की धारा है, तो इन दोनों का गुणा होगा तो ये शक्ति निकल कर आ जाएगी। मतलब शक्ति जो होगी P is equal to V I होगी, मतलब V में I का क्या करना है आपको गुणा कर देना है। तो चलिए गुणा कर दीजिए दोनों का, दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो V के प्लेस पर क्या लिखेंगे V naught sine omega t और I के प्लेस पर क्या लिखेंगे I naught sine omega t minus phi. तो ये उस क्षण परिपथ में शक्ति का मान आ जाएगा। तो समीकरण एक और दो से आपने मान रखे तो P is equal to हो गया V के प्लेस पर V naught sine omega t dot और I के प्लेस पर हो गया I naught sine omega t minus phi. तो इस तरह से समीकरण एक और दो से हमने यहाँ ये मान रख लिए हैं। तो ये आप प्रत्यावर्ती वोल्टेज और प्रत्यावर्ती धारा के मान यहाँ आपने पुट कर दिए क्षण विशेष पर, है ना। तो P is equal to ये हो गया वी आई। अब आप देख लीजिए कि V naught I naught को आप या जिसको हम वी ज़ीरो आई ज़ीरो भी बोल देते हैं, तो इनको आप यहाँ आगे लिख लीजिए और ये साइन साइन वाली वैल्यू बाद में लिख दीजिए। तो ये हो जाएगा P is equal to V zero I zero sine omega t dot sine omega t minus phi.
एक्चुअल हमारा जो उद्देश्य है ऐसा करने का वो ये है कि यहाँ से हमें क्या होगा कि two sine A sine B का फार्मूला मिल जाएगा। तो अब आप कहेंगे तो टू नहीं है, टू नहीं है तो टू से डिवाइड कर दीजिए और टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो आप ऐसा कर सकते हैं कि यहाँ दो से भाग लगा दें और दो से गुणा कर दें, तो अब ये दो का two sine A sine B का फार्मूला बन जाएगा। ठीक है ना? मतलब क्या किया आपने, दो का भाग लगाया और दो का गुणा किया, तो ये टू से डिवाइड किया और टू से मल्टीप्लाई किया। यहाँ ए के प्लेस पर ओमेगा टी हो जाएगा और बी के प्लेस पर ओमेगा टी माइनस फाइव हो जाएगा, तो two sine A sine B का हमारा फार्मूला यहाँ पर लग जाएगा। तो इस तरह से हमने अभी तक जो किया वो ये है कि प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में शक्ति का मान निकालना बहुत आसान है। आपको बिल्कुल जरा सा उस कोई एक पर्टिकुलर क्षण लेना है और उस क्षण पर जो आ, जो alternate current का जो सर्किट है उसका जो प्रत्यावर्ती वोल्टेज है वो लीजिए, प्रत्यावर्ती धारा लीजिए और दोनों का गुणा कर दीजिए। गुणा करने के बाद में वी नॉट आई नॉट को आगे लिख लीजिए और साइन साइन वाली वैल्यू पीछे लिख दीजिए। अब दो का गुणा और दो का भाग कर दीजिए ताकि ये two sine A sine B का फार्मूला बन जाए। चलिए आइए कैसे करेंगे इसको। देखिए ये यहां तक हम आ गए, V naught I naught upon two dot two sine omega t sine omega t minus phi, two sine A sine B का फार्मूला। तो देखिए जो सूत्र है वो ये है कि two sine A sine B होता है cos A minus B minus cos A plus B. क्या होता है? Cos A minus B minus cos A plus B. ये यहां देखिए two sine A sine B, तो ए के प्लेस पर लिखा है ओमेगा टी, देखिए, और बी के प्लेस पर लिखा है ओमेगा टी माइनस फाइव। तो हमें अब ये पूरे two sine A sine B के प्लेस पर cos A minus B minus cos A plus B करना है। ए के प्लेस पर हम जहां जहां ए है वहां ओमेगा टी लिखेंगे और जहां जहां बी है वहां ओमेगा टी माइनस फाइव लिखेंगे। तैयार हैं आप? तो चलिए लीजिए इसको। तो ये हो जाएगा P is equal to V naught I naught upon two, और देखिए अब मैं रखने जा रहा हूं cos A minus B, A के प्लेस पर ये देखिए omega t minus B, B के प्लेस पर ओमेगा टी माइनस फाइव। अब देखिए चूंकि यहां बीच में माइनस है इसलिए मैंने इसको एक ब्रैकेट में रखा है, तो फिर इस वैल्यू के लिए भी मैं मुझे एक ब्रैकेट लगाना चाहिए। अगर मैंने ऐसा नहीं किया तो फिर ये ओमेगा टी, ये कॉस ओमेगा टी रह जाएगा केवल, है ना। तो कंफ्यूजन से बचने का सबसे बढ़िया तरीका है कि आप एक छोटा ब्रैकेट और ले लीजिए एक्स्ट्रा। तो ये कॉस और ये देखिए ए के प्लेस पर ओमेगा टी और ये माइनस, ये देखिए माइनस, और बी के प्लेस पर ओमेगा टी माइनस फाइव, ये ब्रैकेट बंद, माइनस कॉस ए के प्लेस पर फिर ओमेगा टी प्लस और बी के प्लेस पर ये दो राशियां इनको आप ब्रैकेट में लिख दीजिए, तो ओमेगा टी माइनस फाइव, ठीक है। तो देखिए ये क्या हुआ, two sine A sine B, two sine A sine B, A के प्लेस पर लिखा ओमेगा टी और बी के प्लेस पर लिखा ओमेगा टी माइनस फाइव। तो देखिए कॉस ए माइनस बी, तो ए के प्लेस पर ओमेगा टी, बी के प्लेस पर ओमेगा टी माइनस फाइव, बीच में चिन्ह माइनस का, minus cos A plus B, A के प्लेस पर ओमेगा टी और बी के प्लेस पर ओमेगा टी माइनस फाइव। हो गया, क्लियर है।
चलिए, अब नेक्स्ट स्टेप में इस माइनस को आप अंदर ले जाइए तो ये minus omega t plus phi होने वाला है, ठीक है? और ये ओमेगा टी और ओमेगा टी जुड़ने वाला है तो ये टू ओमेगा टी बनने वाला है। तो चलिए अभी क्या हो गया, P is equal to V naught I naught upon two cos, देखिए omega t minus omega t और ये minus minus plus phi minus, और ये देखिए omega t plus omega t minus phi, ये तो वैसे ही रहना है प्लस होने के कारण। तो देखिए अभी ओमेगा टी से ओमेगा टी कैंसिल हो रहा है, तो ये हो जाएगा ओमेगा टी से ओमेगा टी कैंसिल हुआ तो ये बचेगा P is equal to V naught I naught upon two और ब्रैकेट में cos phi minus cos omega t में ओमेगा टी जोड़ दीजिए two omega t minus phi, ठीक है। तो अब अगर हम देखें तो प्रत्यावर्ती धारा के अगर अब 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 यहाँ यहाँ आने के बाद कुछ नई बात करने वाले हैं, ये तो क्लियर हो गया ना, cos phi minus cos two omega t minus phi P is equal to. अब यहाँ के बाद आप देखें कि प्रत्यावर्ती धारा का अगर एक पूर्ण चक्र लेना आपने, तो एक पूर्ण चक्र के, के लिए जो औसत शक्ति होगी, ये अभी शक्ति है, तो औसत शक्ति जो है वो आर एच एस की इन दो टर्म्स के औसत से दी जा सकती है, ठीक है ना। तो यहाँ जो ये सेकंड टर्म आपको दिखाई दे रही cos two omega t minus phi, actually ये टर्म जो है टाइम डिपेंडेंट है, मतलब ये समय पर क्या कर रही है, निर्भर कर रही है, ठीक है ना। और इसका औसत मान प्रत्यावर्ती धारा के एक पूर्ण चक्र के लिए cos two omega t minus phi का औसत मान क्या होगा, शून्य होगा, क्योंकि जो कोसाइन है उसका पॉजिटिव हाफ कोसाइन के नेगेटिव हाफ नेगेटिव हाफ को क्या कर देगा, कैंसिल कर देगा। तो फिर इस दृष्टि से अगर हम कहें तो प्रत्यावर्ती धारा के एक पूर्ण चक्र के लिए cos two omega t minus phi is equal to zero, क्योंकि हमने कहा कि इसका जो प्रत्यावर्ती धारा के एक पूर्ण चक्र के लिए आ, इसका जो मान है वो क्या होगा, cos two omega t minus phi का मान क्या होगा, शून्य होगा, क्योंकि हमने कहा कि जो कोसाइन का जो पॉजिटिव हाफ है वो कोसाइन के नेगेटिव हाफ को क्या कर देगा, कैंसिल कर देगा। तो इस दृष्टि से अब पी का मान जो है हमारा बचा है केवल V naught I naught upon two cos phi, ठीक है। और अब यहाँ से आप क्या करिए कि ये दो को जो है root two into root two लिख लीजिए ताकि हमारे कुछ और पर्पस सॉल्व हो जाए। तो ये अच्छा पी के प्लेस पर पी एवरेज आ चुका है, क्योंकि अब ये औसत शक्ति की बात हो रही है, तभी तो एक पूर्ण चक्र के लिए cos two omega t minus phi का वैल्यू जीरो हुआ है, है ना। तो पी के प्लेस पर आप यहाँ आकर ध्यान रखिएगा, आपको पी एवरेज लिख देना है V naught I naught upon two cos phi, और ये देखिए टू के प्लेस पर root two into root two कर दीजिए। अब V naught upon root two, ये देखिए ये प्रत्यावर्ती धारा का, ये प्रत्यावर्ती वोल्टेज का शिखर मान है और शिखर मान में रूट टू का भाग है, ठीक है। और ये प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान है और उसमें रूट टू का भाग है, ठीक है। तो V naught upon root two हो जाएगा ये वी आर एम एस, प्रत्यावर्ती धारा का वर्ग माध्यमूल मान। तो पी एवरेज जो है अब आपका क्या बदलने वाला, देखिए V naught upon root two is equal to V R M S, root mean square. ये देखिए प्रत्यावर्ती धारा का शिखर मान, शिखर मान में रूट टू का भाग, तो ये हो गया वी आर एम एस वर्ग माध्यमूल मान। और प्रत्यावर्ती वोल्टेज में अगर रूट टू का भाग लगाया तो प्रत्यावर्ती वोल्टेज का वर्ग माध्य मूल मान, और प्रत्यावर्ती धारा में अगर आपने के शिखर मान में अगर रूट टू का भाग लगाया तो प्रत्यावर्ती धारा का वर्ग माध्य मूल मान आएगा। मतलब I naught upon root two is equal to I R M S और V naught upon root two is equal to V R M S. तो देखिए V naught upon root two के प्लेस पर आप वी आर एम एस लिखेंगे, I naught upon root two के प्लेस पर आई आर एम एस लिखेंगे, तो पी एवरेज की वैल्यू हो जाएगी V R M S into I R M S into cos phi. तो यहाँ आपने ये प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में ये औसत शक्ति की वैल्यू निकाली, P average is equal to V R M S into I R M S into cos phi, जहां कॉस फाई जो है वो परिपथ का क्या है, शक्ति गुणांक है। तो इस प्रकार प्रत्यावर्ती धारा परिपथ की जो शक्ति है, जिसको हम औसत शक्ति कह रहे हैं, वो न केवल वोल्टेज और करंट बल्कि उनके बीच के आ, कलांतर फाई के कोसाइन पर भी डिपेंड कर रही है। धन्यवाद।